नमस्कार स्वागते अब सभी का न्यूस 21 में मैं हूँ आपकी साथ हर्षदा अब खाबरी अन्य राज्यों से उनके जीवन से प्रेइणा लेनी चाहिए पूर विधायक जगतंबा सिंग पटेल ने कहा कि डोक्टर राम मनोहर लोईया स्वातंतरता संगराम सेनानी और समाजवादी चिन्तक थे सपा के वरिष्ट नेता संतोस गोयल ने कहा कि स्वतंतरता के बाद डॉक्टर लोहिया ने समाजवादी विचारों के परती लोगों को जागरुक किया मिर्जापूर से एसन यादव की रिपोर्ट सरद्धानजली अर्पित्ती जा रही है जो सम्मान दिया जा रहा है और किस तरीके से लोहिया जी के सिधानतों पर समाजवादी पार्टी चल रही है और क्या कहना है इनका जी सबसे पहले आप उनको परिशे बताईएगा मैं देवी प्रसाइच चौधरी समाजवादी पार्टी के जिलादध मिज्जापूर हम आज ऐसे महां सो शंता सेनानी महां समाजवाद के फोसट समाजवाद के छिनतक आड़नी ना मुझाल लोहियादी के जन्र तित पर हम नोंको नमन कर रहे हैं सद्धास मिर्टित कर रह वाइर के दिल्ली में उनके सरकारी आवाज पर कि वह जो जोरी कपड़ा के अलावा यह भी रूबिया उनके पास नहीं था वह आच्छा यह मकान भीपने लिए नहीं बना सके आइसे महान सुत्रता से नानी कहां मिलते हैं वह जानते हैं दुर्भावना के तहट जै प्रकास्त नाराण जी के वहाँ पर उन्होंने बना था बना है बहुत अच्छा बना है जान भूच के खर से नहीं निकलन देना और ब्रेकेटिंग लगा देना और इस लिए कि वहाँ पर नहीं पहुंचने पाया इसे उस बार भी किया गया था क्या कारण था कि उन्हें रोका गया जान बूच करके हम लोगी प्रदिव बढ़ रहा है उसको रोकने के लिए कर रहे हैं उनके मकान पर बेरिकेटिंग कराकर बहां निकलने के नहीं यह लोगतन तक हथ्या की जा रही है तो आपने देखा कि हम गटना करम के यह अंदाज में जिस तरीके से कल आपने देखा कि सपा के राश्टी अखिले सियादों को जब तकास नरायन के इस दांजली अर्पित करने से रूका गया और आज यहां पर रामनरुलिया की नितिथी मनाई जा रही है अब यह देखते हैं कि समाजवादी पार्टी इस संगर्सों के बीच निकल के कहा जाती है क्योंकि कुछी समय में दस उप्चिना होने वाले हैं और काटे की टक्कर है विजेपी जो की सरकार में है समाजवादी पार्टी विपच्च में है देखते हैं कितना इनका संगर्स काम में आता है विर्जापुर से एसे नियात